बिहार बोट ने इंटरमेट्रिक परिच्छा में जारी किये हैं 5 करे नियम यानि कि इन 5 करे नियम का सभी परिचार्थिव को पालन करना होगा नहीं तो वो परिच्छा से निसकासित हो सकते हैं यहाँ परिच्छा में आपका जो है कप्रे खुलवा कर भी जाच किया जाएग अगर आप भी इंटरमेट्री की परिच्छा देने वाले है तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यास से देखें चैनल पे पहली वार है चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन क्लिक कर ले ताकि बिहार बोर की हर लेटेस अब्डेट आपको सबसे पहले मिलती रहे 2022 में होने वाले इंटरमेट्री परिच्छा के लिए बिहार बोर ने काफी करे नियम जारी किये है जिससे कदाचार मुक्त परिच्छा हो लेकिन जो चात कदाचार नहीं भी करेंगे उन्हें भी इस नियम का पारन करना होगा ताइए देखते हैं क्या है बो नियम और बिहार बो ने क्या करें निंदे जारी किये हैं सभी परिछार्तियों को उसे फॉलो करना होगा जो आपके एक्जाम लेंगे जो रूम में आपके साथ रहेंगे वो भी निस्कासित हो जाएंगे बहुत बड़ी अपडेट बहुत करी परिछा यहां पर होने जारी है देख सकते हैं बिहार बो ने क्या करें निर्देश जारी किये हैं पूरी जनकारी यहां पर दिखेगा ठ प्रिष्चा सुरू होने के पहले जाज की जाएगी. इसकी जनकारी बोर दोरा दी गई है, एक बिछख्ग पे पचीज चातरों को जाज करने की जिम्वारी दी गई है, यानि एक टीचर जो है पचीज स्टुडेंट की जाज करेगा, चातरों की जाज के बाद बीचकों को प्रिछा होल में दूसरे परिछारती से बाचित किया तो निसकासित होंगे, यानि आपको एक दूसरे से बाचित नहीं करना है, प्रिछा के दूरान आतरिक उत्र फैश्तिका आपको नहीं दी जाएगी, जितना लिया गया है उसी में आपको आंसर करना है अलग से कोई कौपी नहीं दिया जाएगा चातर दौरक केंदर में आपस में बाचित करने एक दूसरी की मदद करते पक्रे जाने पर निसकासित कर दिये जाएगे OMR पर वाइटनर, इरेजर, नाखून, बलेड आधी का इस्तमाल करने पर OMR रध हो जाएगा यानि OMR पर भी आपको कोई भी वाइटनर नहीं लगाना है नहीं इरेजर लगाना है नहीं नाखून लगाना है गलत हो गया तो छोड़ दिजिए, इरेजर भूल के भी नहीं लगा नहीं तो OMR रध हो जाएगा और आपको जिरो मार्क्स मिलेंगे अबजेक्टिव पेपर में साब साब बिहार बोडने की रोग किलियर कर दिया है परिच्छा शुरू होने के एक घंटा तक बाहर जाने की अनुमती नहीं होगी एक घंटा हो जाने तक आपको बात्रूम, वास्रूम कुछ नहीं जाना होगा कितना भी लगा रहे एकदम दबा के बैठे रहना है मास्क लगा कर केंदर पर मिलेगा परवेस और साथ साथ आपको मास्क लगा कर जाना है क्योंकि जिस केंदर पर मास्क नहीं होगा अगर मास्क नहीं होगा तो आपको बोलेंगा जाए मास्क खरीद के आए तब आएगा इससे परिच्छा में लेट हो सकता है इसलिए मास्क आप लेकर जाना 10 मिनट तक पहले केंदर पर मिलेगा परबेस बोर्ड की माने तो चात्रों को परिच्छा होल में परबेस परिच्छा सुरू होने के 10 मिनट पहले तक मिलेगी पहली पाली में के लिए 9-20 मिनट और दूसरी पाली के लिए 1-35 मिनट यानि इसके पांच मिनट भी लेट से आएगे तो आपको इंटरी नहीं मिलेगी परिच्छा हॉल में परवेश से पहले दो बार परिचारती के जाच की जाएगी यानि पहले तो दो बार आपको बाहरी जाच किया जाएगा उसके बाद छात्राव के लिए महिला पुलिस की विवर्स्था की जाएगी यानि अगर आप फीमेल हैं तो आपके लिए फीमेल पुलिस रहेगी और वो ही पूरा जाच करेगी ठीके मेल फीमेल दोनों का जाच किया जाएगा यानि कोई यहाँ पर बच नहीं सकता है लेकिन स कुछ भी सोना गयाने पहन कर नहीं जाएने तो जाच में खुलकर गिर जाएगा तो आप खोड़ते रहा जाएगा यह परिच्छा खराब चला जाएगा ठीके तो इस तरीके से आपको परिच्छा में सामिल होना है तीन बार हर तरीके से जाच होगी और जो निर्देश दि अपने दोस्तों तक जरूर करें